दोस्तों, फिर से आप लोग को आखिरी बार देखने को मिलने वाली है Kaira Sehgal जी अपनी एक नई सीरीज को लेकर आ चुकी हैं भाई। वहीं पर जहां पर आप लोगों ने इनकी सारी सीरीज देखा है भाई, सीरीज का नाम होने वाला Hungry हसीना है और मैंने इसका अपडेट भी आपको करीब दो हफ्ता पहले दिया था अपने चैनल पर। उसके बाद से देखिए भाई, इसमें इनके अलावा एक एक्ट्रेस और रहेंगी। अब वो नई है कि पुरानी ये मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन आप लोगों ने देखा था जब ये लोग क्लिप डाले थे अपने इंस्टाग्राम पर जब सीरीज की शूटिंग चल रहा था, कुछ भाई ये बाबा बाबा टाइप का सीरीज है भाई, तो भाई क्लिप में हम लोग देखे थे। लेकिन भाई सीरीज का नाम होने वाला Hungry हसीना और ये रिलीज हो रहा एक जनवरी 2024 को, मतलब नया साल के दिन भाई। पहला जनवरी को आपको Kaira Sehgal जी एक बार लास्ट बार देखने को मिलेंगी। मैं बार बार लास्ट बार क्यों बोल रहा हूँ ये भी मैं आपको आगे दिखा दूंगा, प्रूफ के साथ दिखा दूंगा भाई। देखिए इसमें Kaira Sehgal के साथ एक और एक्ट्रेस देखने को मिलेंगी और मेरे को तो लगता है नई एक्ट्रेस रहेंगी। और इसका एपिसोड वन आने वाला है भाई, आप लोग देख सकते हैं Hungry हसीना एपिसोड वन एक जनवरी को आएगा भाई। मतलब इसका कई एपिसोड आपको देखने को मिलेंगे Hungry हसीना का, वहीं पर भाई Mood के ओटीटी पर। और ये इनकी आखिरी सीरीज होगी, मैं बार बार आप लोगों से बोल रहा हूँ। इसके बाद ये शायद कहीं पर भी आपको देखने को नहीं मिलेंगी इस इंडस्ट्री में, एडल्ट इंडस्ट्री में। और इंडस्ट्री में भले देखने को मिल जाए, इन्होंने ऐसा खुद बोला था भाई करीब एक महीना पहले। मैं वो फिर से पोस्टर खोज कर लेकर आया हूँ, उस समय मैंने अपडेट दिया था, आज भी मैं आपको पोस्टर पढ़ के सुना दूंगा कि आखिर में उन्होंने क्या बोला था उस समय भाई। तो दोस्तों अगर एक्साइटेड हैं तो देख लीजिएगा, लास्ट बार आपको Kaira Sehgal जी फिर से देखने को मिलने वाली हैं उसी ओटीटी पर। इसके बाद से कोई इनकी सीरीज नहीं आएगी, ये लास्ट एंड फर्स्ट है भाई, जितना आप लोग समझिए। तो एक ही बार बस लास्ट बार आपको मौका है देखने के लिए इनकी सीरीज को भाई। तो भाई अगर एक्साइटेड हैं तो देख लीजिएगा Kaira Sehgal जी का भाई लास्ट सीरीज होने वाले, इसी में थंबनेल पर भी लिख दिया भाई। अब देखिए इन्होंने क्या बोला था एक महीना पहले, hello everyone here I have to announce something for now I leave the bold industry, I had done some project last which I committed, so you enjoy that series. मतलब बोल रही है ना कि मैंने कुछ सीरीज किया है जो कि रिलीज होगा आगे, जो अब रिलीज हो रहा है ना, इसको आप लोग इंजॉय कर सकते हैं और आगे से मैं कोई भी इस तरह का सीरीज नहीं करूँगी। Note the bold industry kindly don't upload any type of my pic और videos, otherwise leave to claim और कंप्लेन साइबर क्राइम। और बोलिए कि इसके बाद से कोई मेरा photo या वीडियो अपलोड नहीं करेगा।